दोस्तों, हम सभी काफ़ी समय से Over wallet में यहाँ पे जो भी टास्क आ रहे हैं उनको कंप्लीट कर रहे हैं, लेकिन इस वीडियो में जो हम आपको टास्क बताने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप सभी को बताना चाहेंगे। अगर आप चाहें तो इसको कंप्लीट कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो आप इसको छोड़ सकते हैं। ये जो आपके पूर्व में जो आपने यहाँ पे पॉइंट वगैरह कलेक्ट किए हैं उनसे बिल्कुल डिफरेंट होगा और इसमें स्टेकिंग के लिए बताया गया है। और स्टेकिंग के लिए क्या बताया गया है, ETH staking के लिए बताया गया है। तो चलते हैं सीधे टॉपिक पर, समझते हैं कि जो OBT season 2 चल रहा है इसके साथ साथ ये क्या आया है और मेननेट के रिगार्डिंग यहाँ पे क्या अपडेट इनके द्वारा प्रोवाइड किया गया है। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको टेलीग्राम पे ही हम प्रोवाइड कर देते हैं। OBT season 2 चल रहा है, आप सभी ज़रूर इसमें पार्टिसिपेट कीजिए। सेंड, रिसीव और साथ ही साथ स्टेकिंग, और स्टेकिंग को पर डे क्लेम करते रहिए, पर डे क्लेम कीजिए, चाहे 0.001 आपको क्यों ना रिसीव हो, पर डे यहाँ पे क्लेम वगैरह करते रहिए। और यहाँ पे जो ये अपडेट दिया गया, आप देखेंगे कुछ ही घंटे पहले ये अपडेट प्रोवाइड किया गया है। तो इनमें काफ़ी सारे अपडेट्स हैं जिनमें बताया गया है कि आप स्टेकिंग करके जो ETH है उससे आप कैसे अर्निंग करेंगे, उसका यहाँ पे प्रोसेस समझाया गया है। लेकिन सबसे पहले टॉपिक पे ही चलते हैं। देख सकते हैं दोस्तों पूरा ब्लॉग लिखा गया है और लगभग 2 घंटे पहले ही इसको तैयार किया गया है। इसमें क्या बताया गया है वो हम आप सभी के सामने सबसे पहले रखेंगे। Overdrive accelerating Over protocol to warp speed. यहाँ पे कहा गया है कि जो ओवर प्रोटोकॉल है उसकी स्पीड आप कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। अब स्पीड के बारे में हम छोड़ देते हैं और सीधे सीधे यहाँ पे आते हैं नीचे। तो ये आप देख सकते हैं सीधा आपको ही यहाँ पे अपडेट देखने को मिल जाएगा। इसमें कहा गया है stake ETH and earn overdrive point. यहाँ पे कहा गया है कि अगर आप स्टेक करते हैं, क्या इथीरियम स्टेक करते हैं, तो आप ओवर ड्राइव जो पॉइंट है ओवर पॉइंट वो आप अर्न कर सकते हैं। और ये जो पॉइंट होंगे ये आपके मेन नेट के समय काउंट किए जाएंगे और उस समय ये आपके मेन कॉइन में कन्वर्ट किए जाएंगे। तो इसका भी अपडेट इसी यहाँ पे जो ये दिया गया है आर्टिकल, इसमें पूरा यहाँ पे बताया गया है। तो चलिए सीधे एक एक करके यहाँ पे पॉइंट समझ लेते हैं क्या क्या है और किस तरीके से यहाँ पे करना होगा प्रोसेस। तो देखिए ये जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इसमें कहा गया है overdrive is a key project within a Over protocol, utilize layer to enhance security and liquidity. Second point आप देखेंगे participant can earn overdrive point by depositing ETH। देखिए मैं यहाँ पे पहले ही पहले वाला पॉइंट यहाँ पे कंप्लीट कर देता हूँ। इसमें कहा गया है कि जो ओवर प्रोटोकॉल है ये अपनी सिक्योरिटी के लिए और यहाँ पे देखेंगे लिक्विडिटी के लिए ईगन लेयर को यहाँ पे यूज करता है। और सेकंड पॉइंट है, इसमें कहा गया है कि अगर आप इसमें जो ये कैंपेन यहाँ पे चलाया जाएगा इसमें अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको कुछ यहाँ पे डिपॉजिट करना पड़ेगा ETH, और आप इसको डिपॉजिट करने के बाद स्टेक वगैरह कर सकते हैं, which will be locked until the mainnet launch. यहाँ पे कहा गया है कि जो आप डिपॉजिट करेंगे ETH वो आपका लॉक रहेगा। कब तक लॉक रहेगा? जब तक ये मेन नेट लॉन्च नहीं होता है। जैसे 0.005 आपने यहाँ पे ETH अगर डिपॉजिट किया और आपका वो यहाँ पे सही वैल्यू लगा आपको, और आपने सोचा कि चलो इसे सेल कर देते हैं अनस्टेक कर सके, तो आप उसको अनस्टेक नहीं कर पाएंगे जब तक मेन नेट लॉन्च नहीं हो जाता है ओवर प्रोटोकॉल का। सेकेंड यहाँ पे जो पॉइंट दिया गया है इसमें आप देखिए Additional reward are available for Ethereum consensus reward and eigen layer point one with extra overdrive point for inviting friend. अगर आप फ्रेंड वगैरह को ऐड करेंगे तो उसके हिसाब से आपको कुछ पॉइंट यहाँ पे एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। उसके बाद सेकंड यहाँ पे आप देखिए जो लास्ट पॉइंट यहाँ पे है फोर्थ पॉइंट में, वो क्या है, this airdrop event is distinct and from the previous ones aiming boost liquidity and security the platform it's prepare for the mainnet launch. जो पॉइंट है लास्ट वाला, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और यहाँ पे कहा गया है कि देखिए ये जो यहाँ पे इवेंट है, यानी जो अभी का इवेंट ये चलेगा, ये जो पिछले इवेंट है इनसे बिल्कुल अलग है। इसमें जो पॉइंट यहाँ पे आप सभी को प्रोवाइड किए जाएंगे उनसे हट के होंगे, यानी उनसे इनका कोई भी लेना देना नहीं होगा। जैसे पिछला जो एयर ड्रॉप है उसमें आपने पार्टिसिपेट किया, उसमें मान के चलिए आपको पचास पॉइंट मिलते हैं, पचास ओवर कॉइन मिलते हैं। तो यहाँ पे जो पॉइंट मिलेंगे पचास मान के चलिए, यहाँ पे भी आपने स्टेक किया, यहाँ पे भी आपको पचास मिले, तो इन दोनों को आप ये मत समझिए कि एक इनको ऐड किया जाएगा, ये अलग अलग होंगे, यानी होंगे तो वही पॉइंट लेकिन होंगे अलग अलग, उससे इनका मतलब नहीं रखा जाएगा, उसमें ऐड नहीं किया जाएगा। ये डिटेल तो और भी दी गई है और ये जो ब्लॉग है काफ़ी बड़ा है, तो हम आ जाते हैं थोड़ा सा यहाँ पे नीचे। और ये वाला जो पॉइंट यहाँ पे दिया गया है, ये वाला जो यहाँ पे पैराग्राफ है, इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। देखिए, as we approach the mainnet launch we are entering the third and final preparatory phase. यहाँ पे कहा गया है कि जैसे जैसे हम मेननेट के करीब पहुँच रहे हैं वैसे वैसे हम क्या करेंगे, वैसे ही हम ये ओवरड्राइव जो यहाँ पे इवेंट रखेंगे इसके लिए तैयार हो रहे हैं। और ये वाला जो यहाँ पे क्या होगा, यानी जो भी यहाँ पे रखा जाएगा वो लास्ट होगा, थर्ड एंड फाइनल प्रिपेयर, यानी फाइनल होगा ये। तो this phase concern and on the and initial network realizing and security while setting for stage flopping. चलिए इसको तो हम छोड़ देते हैं क्योंकि ये तो ऑलरेडी पहले से ही कवर हो गया, क्योंकि काफ़ी बड़ा है। तो ये आप देख पाएंगे यहाँ पे काफ़ी और भी सिस्टम है। प्रूफ ऑफ स्टेक इसमें रखा जाएगा। चलिए इसको भी हम यहाँ पे करते हैं कवर और थोड़ा सा आते हैं यहाँ पे नीचे मेन पॉइंट के ऊपर। यहाँ पे लास्ट पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें क्या कहा गया है, देखिए ये वाला है। ऐसे आपको क्या करना है, overdrive is on the horizon and here how you can get involved and start by obtaining some ETH from the Ethereum network access by exchange our DEX। देखिए यहाँ पे कहा गया है कि आपको करना क्या है, तो उसका यहाँ पे आंसर दिया गया है। आपको ओवरड्राइव में पार्टिसिपेट करने के लिए एक तरीके से आप इसको ओवरड्राइव ही बोल सकते हैं। इथेरियम नेटवर्क से कुछ ETH लेना होगा। ये जो ETH होगा आपका डेक्स पे भी मिल जाएगा, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है उन पे भी मिल जाएगा, और साथ ही साथ आप देखेंगे जो सेंट्रलाइज एक्सचेंज है उन पे भी मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको बताया गया है deposit it's and inform your friend about the opportunity, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिपॉजिट वगैरह करने के बाद उसको आपको स्टेक करना पड़ेगा, और ये ऑलरेडी मैं पहले ही आपको कवर कर चुका हूँ पॉइंट। थर्ड पैराग्राफ है, यहाँ पे आप देखेंगे किसका, ये जो मैं यहाँ पे रीड कर रहा हूँ ये सब पैराग्राफ का थर्ड पैराग्राफ। तो इसमें कहा गया है It's important understand that point earned from the this event are independent of any reward from the P and airdrop event। यानी जो पिछले airdrops event रखे गए हैं उनसे ये डिफरेंट है, मैंने पहले भी आपको बताया है।
This incentive will be last until the mainnet launch over protocol, during which time your deposit ETH will secure and unavailable for withdrawal. यानी ये जो ETH होगा आपका बिल्कुल सिक्योर होगा, जैसे ही मेननेट वगैरह होगा उसके बाद ही प्रोवाइड किया जाएगा विड्रॉवल के लिए, लेकिन ये बीच में यहाँ पे विड्रॉवल के लिए अवेलेबल नहीं होगा। अपॉन द mainnet launch मेरे हिसाब से जो ये ETH यहाँ पे रखा गया है, लेकिन विड्रॉवल का दिया नहीं गया है कि मेननेट के समय आप करेंगे या क्या, लेकिन जो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट हम यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं इवेंट में, उनका भी यही होता है कि जैसे ही आपका इवेंट एंड हो जाएगा उसके बाद आप इसको यहाँ पे क्या कर पाएंगे, अनस्टेक कर पाएंगे। बहुत सारे इवेंट में जैसे आप बाइनेंस पे लिक्विडिटी होती है, वहाँ पे कोई भी एयरड्रॉप आता है तो आप वहाँ पे बाई करते हैं बीएनबी और स्टेक कर देते हैं। जो आपका यहाँ पे बाईबिट एक्सचेंज है उसमें भी सेम ऐसा ही है, आप वहाँ पे स्टेक कर देते हैं कॉइन को परचेज करके, फिर वहाँ पे इवेंट आपका कंप्लीट हो जाता है, उसके थ्रू आपको मिलता है। तो ऐसा ही ये भी मेरे हिसाब से यहाँ पे रहना चाहिए, ठीक है। तो ये भी जो भी यहाँ पे अपडेट्स थे मैंने यहाँ पे कवर कर लिए हैं, और ऑलरेडी जैसे ही ये आता है फंक्शंस उसमें ऐड किया जाता है आपके एप्लीकेशंस में, तो उसके बारे में हम आपको डिटेल प्रोवाइड करेंगे। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, अगर हमसे कोई गलती हो जाती है तो छोटा भाई समझ के माफ़ कीजिए। Thank you for watching.